आप सभी प्रिय दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है इस नई वीडियो में। आज हम चर्चा करेंगे Alok Industries की। एक बहुत बढ़िया खबर लेके आए हैं Alok Industries के बारे में, जो कि एक लॉन्ग टर्म के लिए एक पॉजिटिव मोमेंटम बना के रखेगी इस स्टॉक के बारे में। वैल्यूएशन का ध्यान रखिएगा, इसको जब भी आपको फेयर वैल्यू के अंदर मिलता है तो आप इस स्टॉक को खरीद सकते हैं लॉन्ग टर्म की दृष्टि से। ओवर वैल्यू जब भी हो जाती है तो वहां पर आपको स्टॉक को बेचना चाहिए, वहां पर इसको होल्ड मत रखिएगा। चलिए चलकर शुरुआत करते हैं और समझते हैं क्या खबर लेके आए हैं और क्या इसका इंपैक्ट होगा स्टॉक में। तो अगर इसके ग्रोथ प्लान्स को पता किया जाए तो कंपनी ने बहुत बढ़िया आगे आने वाले समय के लिए अपनी ग्रोथ स्ट्रेटेजी बनाई हुई है, जो कि इनके पास अभी कैपेसिटी अवेलेबल है, फुली यूटिलाइज नहीं है। उसको आगे चलकर रिलायंस के साथ जो भी डिमांड आएगी वहां उनके गारमेंट्स को प्रोड्यूस करेंगे और वो उससे उनकी एफिशिएंसी भी बढ़ेगी और साथ ही साथ में इनकी प्रॉफिटेबिलिटी भी बढ़ेगी और ग्रोथ प्लान सस्टेन होगा उनका। तो ये एक बहुत अच्छा स्ट्रेटेजी ग्रुप सिनर्जी बन रही है। इनकी जो स्पेशलिटीज है वो टेक्सटाइल सॉल्यूशन में है। तो इसके चलते हुए हमारी जो न्यूज़ है उसके बारे में बताते हैं आपको। उससे पहले अगर इसका लॉन्ग टर्म का चार्ट देखा जाए तो देखिए लॉन्ग टर्म में चार्ट में क्या हो रहा है कि स्टॉक ने एक बहुत तेजी दिखाई थी ऊपर चलने के लिए। चार रुपए का स्टॉक करीब करीब साठ रुपए तक चला गया था, जो कि शायद थोड़ा सा ओवर वैल्यू जोन में पहुंच गया था। उसके बाद इसने काफी टाइम करेक्शन दिखाया है और कंसोलिडेट किया है। अगर आप ये हफ्ते का चार्ट देखें तो पांच या छह हफ्तों से ये एक रेंज में घूम रहा है। सत्ताईस रुपए का हाई गया है और लो गया है करीब करीब उन्नीस रुपए का। तो ये एक बहुत अच्छी कंसोलिडेशन हो चुकी है इसकी यहां पर। और अगर देखेंगे इनकी जो एक स्पेशल न्यूज है वो है related to garment and women, woven knitted dresses के बारे में। तो ये यहाँ पर इनकी लोकेशन जो है पांच अलग अलग लोकेशन पे इनकी पास है ये, और इनकी कैपेसिटी जो है पचास मिलियन पीसेस पर एनम बना सकते हैं। ये वुमेन गारमेंट्स है, निटेड गारमेंट्स है for men, women and children. Casual wear में पहन सकते हैं, स्पोर्ट्स वियर में पहन सकते हैं, फाउंडेशन वियर में पहन सकते हैं, स्लीप वियर में पहन सकते हैं, वर्क वियर। तो ये बहुत अच्छा इनका बिजनेस सेगमेंट है और इसी सेगमेंट से रिलेटेड हमारे पास जो अच्छी न्यूज़ है उसके बारे में बताते हैं। जो तीन की फैक्टर है आगे आने वाले समय में, ऑपरेशन एफिशिएंसी आएगी जिससे बढ़िया काम चलेगा, रिजल्ट्स इनके अच्छे आने वाले की उम्मीद है आगे आने वाले समय में, और फ्यूचर प्रोस्पेक्ट्स अच्छा लग रहा है। तो जो स्पेसिफिक न्यूज़ है garment manufacturing market by manufacturing region, type and application, एक स्टडी की गई है जिसके बारे में आपको बताएंगे। और जो उसमें स्टडी में जो की पार्टिसिपेंट्स है वो Nike, Carter and Alok Industries. India की सिर्फ एक ही कंपनी का नाम है इस स्टडी में जो है आलोक इंडस्ट्री। इस रिपोर्ट में उन्होंने सेल्स के बारे में बात की, आगे आने वाले समय में कैसे सेल्स बढ़ेगी, किस किस कंपनी का क्या मार्केट शेयर है और साथ ही साथ में परफॉर्मेंस कैसी रहेगी आगे आने वाले समय में, और किस प्रोडक्ट में उनको ज़्यादा स्ट्रेटेजिकली इन्वेस्ट करना है और कहां पर वो इनोवेशन कर सकते हैं। Please consult financial before investing trading. तो as per this report garment manufacturing industry analysis किया है और जो इसकी प्रोजेक्शन की है ट्वेंटी ट्वेंटी एट तक की है। इन्होंने पिछले साल की स्टडी को लेकर देखा है कि कोविड का क्या इंपैक्ट हो रहा है और उसके चलते हुए आगे कैसे कैसे डिमांड डिफरेंट रीजन में बढ़ेगी, वो सब उसके बारे में पूरी डिटेल रिपोर्ट बनाई हुई है।
ये अगर देखें तो इन्होंने बाय प्रोडक्ट सेगमेंट किया है, blouse, shirts, blouse, jacket, blazer, jersey, pullover, skirts, dividend skirts and sarong, bibs and braces and overall. और जो एप्लीकेशन है मेन के लिए, वुमेन के लिए, चिल्ड्रंस के लिए, सब तरह की उन्होंने अदर सेगमेंट के लिए भी इन्होंने सबको किया है। जो स्टडी की गई है वो छह के छह कॉन्टिनेंट में, North America, South America, Africa, Europe including UK, Asia and Australia. तो इन सब रीजन में इन्होंने जो स्टडी की उसमें की रिपोर्ट में जो एनालाइज किए हैं, मेजर डेवलपिंग मार्केट क्या हो रहे हैं, किस तरह की मार्केट डायनेमिक्स चलेगी आगे चलकर, और क्या रेवेन्यू सेगमेंट है आने वाले आठ सालों में, उसका क्या व्यू बनेगा फ्यूचर ग्रोथ प्रोस्पेक्ट्स के लिए। तो ये सब इन्होंने स्टडी किया है। इनके अकॉर्डिंगली अगर की इंफॉर्मेशन बताई जाए 2028 तक इसकी जो क्यूमुलेटिव अक्यूमुलेटिव ग्रोथ रेट है CAGR, वो करीब करीब 11% के आसपास रहेगी लॉन्ग टर्म के लिए। और अगर आपको इस रिपोर्ट की इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं, एड्रेस दिया हुआ है, फोन नंबर दिया हुआ है और यूएस का भी नंबर दिया हुआ है, चाहे तो आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। अब अगर देखें यहाँ पर आगे आने वाले समय में कंट्रोल ऑन कॉस्ट उनको करना पड़ेगा, क्योंकि ऑपरेशन एफिशिएंसी तभी आएगी जब वो अपनी इनपुट कॉस्ट में इंप्रूवमेंट करेंगे। अगर चार्ट पर कुछ पैरामीटर देखें तो पिछले पंद्रह दिनों से, बल्कि एक महीने से इन्होंने यहाँ पर एक सुपर ट्रेंड के बेसिस पर अपर सर्किट को मेंटेन किया हुआ है, जो कि एक अच्छा साइन है। यहां से कंसोलिडेशन करके ये ऊपर जाने के लिए शायद तैयार हो। जैसे ही इसने चौबीस पच्चीस रुपए के आसपास का लेवल को क्रॉस किया तो ऊपर जाने के लिए ये यहां से तैयार हो जाएगा। बुलिंजर बैंड के बेसिस पर भी इसने बहुत अच्छा कंसोलिडेशन पैटर्न किया है और यहां से शायद अब ये ऊपर उठने के लिए तैयार है। मैकडी ने ऑलरेडी पिछले एक महीने से जब ये पच्चीस रुपए के आसपास था तब से इसने इसको बाय सिग्नल जनरेट किया हुआ है। आगे चलकर शायद ये फर्दर इसको बाय सिग्नल में कंट्रोल करेगा ऊपर रखने के लिए। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा। आलोक इंडस्ट्री क्योंकि एक पेनी स्टॉक है तो हमारे चैनल का फाइव बाई फाइव रूल, कम से कम पांच अलग अलग कंपनीज में स्मॉल कैप और मिड कैप में इन्वेस्ट कीजिएगा आप, और एक कंपनी में जैसे आलोक इंडस्ट्रीज है क्योंकि पेनी स्टॉक है तो उसमें दो परसेंट और अगर मिड कैप है तो पांच परसेंट तक आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अब अगर वैल्यूएशन की बात की जाए कहां पर आपको खरीदना है, अंडर वैल्यू होगा कभी भी अगर ये तेरह रुपए के नीचे जाता है तो वहां पर आप इसको खरीद सकते हैं। फेयर वैल्यू वो रेंज होगी जो कि चौदह से चौबीस रुपए के बीच में रहेगी फेयर वैल्यू, जहां पर ज्यादा टाइम स्पेंड करेगा। ओवर वैल्यू वो रेंज है जहां पर अगर आता है अभी इस क्वार्टर और अगले क्वार्टर में फोर्टी टू रुपीज के आसपास या उसके ऊपर, तो वहां से आप उसको बेच सकते हैं थोड़े टाइम के लिए। वेल्थ क्रिएशन एक लॉन्ग प्रोसेस है दोस्तों, आपको 80% पोर्टफोलियो अपना इन्वेस्टमेंट में रखना है, लॉन्ग टर्म के गुड स्टॉक्स में, 20% में ट्रेडिंग या फिर पेनी स्टॉक में इन्वेस्ट कर सकते हैं। और आपको ध्यान रखना है अगर आप हमारी पेड सर्विस चाहते हैं तो आपको ये मेल पे ड्रॉप कर सकते हैं। आलोक इंडस्ट्रीज का लॉन्ग टर्म का व्यू अच्छा पॉजिटिव है, पर अभी हम इस पोजीशन में नहीं है कि आपको इसका टारगेट बता सकें, पर आप इसका ध्यान रखिए कि इसकी जो फेयर वैल्यू है वो एक अच्छी रेंज है जो वहां पर आप अक्यूमुलेट कर सकते हैं 60% के आसपास, और अंडर वैल्यू में 33% के आसपास अक्यूमुलेट कर सकते हैं। ऊपर चलते हुए थोड़ा रेजिस्टेंस रहेगा, जैसे जैसे टाइम प्रोग्रेस होगा हम आपको बता देंगे इसका लॉन्ग टर्म का टारगेट, पर अभी के लिए ये एक बाय रिकमेंडेशन है अगर ये आपको अंडर वैल्यू रेंज में मिल जाता है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और आपके प्रोफाइल के अकॉर्डिंगली चार वीडियो आ गए हैं, चाहे तो आप देख सकते हैं। अगर कोई वीडियो पसंद नहीं आता है तो कमेंट बॉक्स में डालिए ताकि हम उसके अकॉर्डिंगली आपके पास इंफॉर्मेशन भेज सकें। आपका दिन मंगलमय होगा गाइस। जय हिंद, जय भारत, बाय।